दोस्तों, सीमेंट के गमले तो हमारे सबके घरों में होते हैं, पर कम प्रॉब्लम यह है कि बहुत जल्दी टूट जाते हैं। देखिए, पूरा कंप्लीट टूटा हुआ, आधे से ज़्यादा टूटा हुआ है। आज मैं इसको जोड़ना सिखाऊँगा आपको। देखिए, इस प्रकार से पूरा जुड़ जाएगा कि इसको कोई कह ही नहीं सकता है कभी भी टूटा हुआ था, बिल्कुल नए जैसा दिखाई देगा आपको। तो वीडियो को कंप्लीट देखना, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम अपना टूटा हुआ गमला ले लेंगे। वैसे ये टूटा हुआ नहीं था, ये नया गमला था। मैंने जानबूझ के इसको तोड़ा है ताकि मैं आपको इसको जोड़ कर दिखा सकूँ। ये बिल्कुल कम्प्लीटली जुड़ जाएगा, कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये टूटा हुआ था। तो मैंने इसको पहले थोड़ा सा पानी दिया था, देखिए पानी बाहर आ चुका है पूरी तरीके से। तो यहाँ से गमला टूट चुका है, मैंने आपको दिखा दिया कि आधे से ज़्यादा ये गमला टूटा हुआ है। तो ये भी कम्प्लीटली तौर पर जुड़ जाएगा। इसके बस ये हिस्सों को फेंकना नहीं है। तो अगर इसके हिस्सों को फेंक दोगे तो थोड़ा सा समय लग जाएगा इसको जुड़ने में, तो इसलिए इसके हिस्सों को मत फेंकना। जो टूटे हुए हिस्से हैं इनको ही हम इसके साथ जोड़ देंगे। तो सबसे पहले आपने ऐसी कोई भी प्लास्टिक की बोतल ले लेनी है जहाँ पर जो स्प्रे बोतल हो, मतलब पानी का छिड़काव कर सके। आप सीधा आ, किसी भी चीज़ से भी उसको गीला कर सकते हो गमलों को जोड़ने के लिए। तो मैं स्प्रे बोतल इसलिए यूज़ करता हूँ, इससे पानी बहुत कम लगता है और पानी की वेस्टेज बिल्कुल नहीं होती। इसको हमने क्या करना है, टूटे हिस्सों को बाल्टी में डाल देना है। बाल्टी में पहले पानी भरकर उसमें इसको भिगो देना है। अच्छी प्रकार से इसको पानी को सोखने देना है ताकि हमारा अच्छे प्रकार से ये इसके साथ जुड़ सके, ठीक है। तो पहले इसको पानी में डाल देना है। तो यहाँ पर हम इसको जोड़ने के लिए थोड़ा सा सीमेंट का यूज़ करेंगे। मैं आपको बताऊंगा पहले, उससे पहले देख लीजिए आप पूरी तरीके से इसके हिस्से गीले हो चुके हैं। सीमेंट हमारा सिर्फ दस रुपये का सीमेंट लगेगा, दस से भी कम का लगेगा वैसे तो, पर मैं दस रुपये का लेकर आया हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये पूरा इसका हिस्सा है, ठीक है ना। बट यहाँ पर आपको इसको थोड़ा थोड़ा और तोड़ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हम सीमेंट को भरेंगे तो इसको थोड़ा थोड़ा सा तोड़ लेते हैं। मैं आपको तोड़ कर दिखा देता हूँ इसको मैं कितना कितना तोड़ूंगा। सिर्फ यहाँ यहाँ से हल्का हल्का तोड़ लेना है ताकि इसके अंदर सीमेंट जा सके, क्योंकि अभी बिल्कुल भी जगह नहीं बची है इसके अंदर सीमेंट भरने की। तो इसको किसी भी प्लास या किसी भी हथौड़े से हल्का हल्का तोड़ लीजिए ताकि ये यहाँ पर हम सीमेंट को जोड़ें, जब इसमें भरें तब ये दोनों आपस में चिपके रहें, जुड़े रहें, ठीक है गाइज। तो सबसे पहले हम इसके हर एक हिस्से को थोड़ा थोड़ा तोड़ लेंगे, नीचे से नहीं तोड़ना है, सिर्फ यहाँ से तोड़ना है, ठीक है। यहाँ से साइड से तोड़ना है, मतलब दोनों साइड से आप थोड़ा थोड़ा तोड़ लेना, नीचे से मत तोड़ना क्योंकि नीचे से उसका बेस है ना वो लगा रहेगा। तो ऐसे किसी भी रस्सी से हम इसको बांध देंगे, ठीक है ना। ये तो रिबन है तो इससे बांध देंगे हम, अभी हमारे पास यही पड़ा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इतने हिस्से को थोड़ा थोड़ा तोड़ लिया, आप यहाँ से देख भी सकते हो इतना इतना टूटा है ये, ठीक है। ऊपर से मैंने इसको रस्सियों से या धागों से किसी भी चीज़ से बांध लीजिए आप, ठीक है। नीचे से उसका हिस्सा नहीं तोड़ना, नहीं तो वो ऊपर नीचे हो जाएगा, ठीक है ना। मैंने साइड ही इसकी तोड़ी है, नीचे से उसको नहीं तोड़ा है, साइडों से ही तोड़ा है। देखिए यहाँ से तोड़ा है और दूसरी तरफ से तोड़ा है। तो यहाँ पर हम अच्छे प्रकार से अपना सीमेंट को भर सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर ये रस्सी बंधी हो यहाँ पर सीमेंट नहीं भरा जाएगा क्योंकि आगे रस्सी आ रही है, तो इतना हिस्सा हम छोड़ देंगे। जहाँ जहाँ हम सीमेंट को भर सकते हैं वहाँ वहाँ उसको भर देंगे।
तो किसी भी बर्तन में आपने एक हिस्सा सीमेंट और चार हिस्से रेत को डालना है, यानी सैंड को डालना है, या फिर एक हिस्सा सीमेंट और दो हिस्से रेत को डालना है, ठीक है। ऐसा मिक्सचर बनाना है आपने टाइट सा। तो इसको आपने इस प्रकार से अच्छे प्रकार से भर देना है। बाद में आप किसी भी चीज़ से ऊपर से उसको घुमाकर उसको फिनिशिंग दे सकते हो, जैसे ये पहले था वैसे आप इसको फिनिशिंग दे सकते हो, ठीक है ना। जिससे हम आपने इसको सीमेंट को भरना है उसी चीज़ से आप इसको फिनिशिंग दे सकते हो। पर पहले मैंने इसको हाथ से भरा है, बाद में इसको मैंने अच्छे प्रकार से ऊपर ऊपर से फिनिशिंग कर दिया ताकि बिल्कुल ये सेटिंग से वैसे ही दिखाई देने लग जाए जैसे ये पहले था। तो अच्छे प्रकार से मैंने इसको सीमेंट को भर दिया है। अभी इसको जहाँ जहाँ सीमेंट मेरा भरा गया है वहाँ पर भी मैंने भरा है, जहाँ पर ये रस्सी बांधी हुई है और ये तार बांधी हुई है ना, वहाँ पर मैंने इसको छोड़ दिया है, ठीक है। उसको बाद में कभी भर देंगे। तो अभी इसको ऐसे ही छोड़ देना है, बाद में इसी स्प्रे बोतल से हम इसको पानी देंगे। पर अभी इसको एक बार हल्का सा पानी देंगे, ठीक है, क्योंकि सीमेंट बहुत ज़्यादा हमने गीला नहीं भरा था, तो हल्का सा पानी हम देंगे, या फिर आप पौधे में पानी दे देना, उसकी मिट्टी जब गीली हो जाएगी वो अपने आप जितना भी पानी सीमेंट पीना चाहता होगा वो उससे पीता रहेगा मिट्टी से, जो पौधे की मिट्टी है। तो बाद में आपने इसको धो देना है जिस बर्तन में आपने सीमेंट को घोला था, ठीक है ना। देखिए मैंने अच्छे प्रकार से इसको धो दिया है और इसी टूल की मदद से मैंने इसको फिनिशिंग दी है, ठीक है। इससे इससे अच्छे प्रकार से मैंने उसको फिनिशिंग देके वैसे ही कर दिया जैसे उसकी जो लाइंस बनी हुई थी, जो डिज़ाइन था, वैसे उसको हाथों से धीरे धीरे कर कर बना दिया, ठीक है। पूरी वीडियो मैं इसलिए शूट नहीं की क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, ठीक है। बस आप समझ लेना कि आपको सीमेंट ऐसा ही बनाना है जैसे मैंने आपको बनाया था ना कि एक सीमेंट, अगर आप एक डब्बा सीमेंट लेते हो तो चार डब्बे उसके में सैंड डालनी पड़ती है, पर आप चार की जगह दो ही सैंड डालना तो कि ताकि वो और भी मजबूत हो जाए, ठीक है। जितनी आप सैंड डालोगे उतनी उसकी पकड़ धीमी पड़ जाएगी। बट मैंने यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा इसमें सीमेंट डाली है, सैंड कम डाली है। जैसे कि एक मैंने सीमेंट का लिया हिस्सा और एक ही सैंड लिया है क्योंकि मेरा सीमेंट बहुत पुराना था। तो अब देख सकते हो सीमेंट काफ़ी मजबूत हो चुका है। यह एक दिन बाद की वीडियो है जो मैं आप, आपको दिखा रहा हूँ। तो सीमेंट काफ़ी सूख चुका है, तो ड्राई सा हो चुका है। अब हम इस रस्सियों को निकाल सकते हैं, कोई भी डर वाली बात नहीं है, ये बिल्कुल भी टूटने वाला नहीं है। इसको बाद में स्प्रे बोतल की मदद से थोड़ा सा पानी हमें देते रहना पड़ेगा एक दो बार। तो इसको अभी निकालते हैं, फिर इसको स्प्रे बोतल से पानी देते हैं और फिर देखते हैं ये कैसा लगता है। अभी हमने इसको रस्सियों को निकाल दिया है, ठीक है। तो अभी देख सकते हो जहाँ पर रस्सी हमने बांधी थी ना, वहाँ पर हमने सीमेंट नहीं लगाया था, तो वो हिस्से इसके रह चुके हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम सीमेंट नहीं लगा पाए क्योंकि यहाँ पर रस्सी और जो रिबन था वो बांधा हुआ था। इसको हम बाद में भी भर सकते हैं या फिर इसको छोड़ भी सकते हो आप, इतना कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ पर भरना। बट आप यहाँ पर देख लीजिए हमारा गमला पूरी तरीके से मजबूती से जुड़ चुका है। इसको पानी देते रहना है। तो अच्छे प्रकार से मैंने पानी इसको देता रहा, फिर भी देखिए ड्राई हो रहा है। जितना जल्दी ये ड्राई होगा वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये बहुत ही मजबूती से जुड़ेगा। तो जितना ये ड्राई हो आपने पानी देते रहना है, देते रहना है। जब ये पानी पीना बंद कर दे तो समझ लेना आपने ये काफ़ी मजबूती से जुड़ चुका है। तो बाद में इसमें ये पेंट करूँगा मैं। ये पेंट कौन सा है इसकी वीडियो मैंने पहले बना दी है आपके लिए, आप उसको जाकर एक बार देख लेना।
ये एक्चुअल में गमले वाला पेंट है। ये कहाँ से मिलता है, इसकी कितनी कीमत है, इसको कैसे करना है, इसके ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दी है। तो इसी पेंट को हम इसके ऊपर दोबारा से करेंगे ताकि ये जो दिख रहा है ना सीमेंट, वो भी दिखना बंद हो जाएगा। तो अभी मैंने देखिए इसको अच्छे प्रकार से गीला कर लिया। इसको गीला करना, जब आपने पेंट करना तो उससे पहले भी इसको गीला करना पड़ेगा, क्योंकि ये पेंट में पानी डालना पड़ता है। तो अगर मैं सीधे इसके ऊपर कर दूंगा ना तो एकदम से पेंट को ये पूरा सोख लेगा, तो ये ड्राई सा पड़ने लग जाएगा। तो पहले इसको गीला कर लिया हमने, इसके ऊपर सिंपली मैं एक बार पेंट फेर दूंगा तो आप देखिए बिल्कुल नहीं जैसा लगेगा, कहीं से भी नहीं लगेगा ये टूटा हुआ था। तो देखिए पेंट करने के बाद ये कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। अभी छोटी सी दरार आपको दिखाई दे रही होगी ऊपर की तरफ, क्योंकि वहाँ पर मैंने सीमेंट नहीं भरा, क्योंकि मैंने आपको कहा था थोड़ा थोड़ा आपको इसको तोड़कर वहाँ पर थोड़ी सी जगह बनानी पड़ेगी जहाँ सीमेंट भरना होता है। तो यहाँ पर मैंने इसको नहीं तोड़ा था ताकि आपको दिखा सकूँ ये वही वाला गमला है, ताकि आपको ऐसा ना लगे ये न्यू वाला कोई गमला है। तो ये पूरी तरीके से देखिए पेंट करने के बाद कुछ इस प्रकार का दिखाई दे रहा है, पूरा नया लग रहा है, कहीं से भी देखिए लग नहीं रहा टूटा हुआ है, क्योंकि हमने इसके ऊपर एक कोट मतलब एक बार पेंट कर दिया। अगर आपको ज़्यादा लगे तो आप दो बार भी पेंट कर सकते हो, फिर तो ये बिल्कुल ही नहीं पता लगेगा। और ये जो छोटी सी दरार है इसमें भी आप सीमेंट भरकर दोबारा से पेंट कर सकते हो, तो बिल्कुल भी आपको नज़र नहीं आएगा ये कहीं से भी टूटा हुआ है। तो, तो थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए। ये वीडियो थी कि पोर्ट अगर आपका टूट चुका है तो आप घर में उसको रिपेयर कर सकते हो, और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो अगर देखनी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये चैनल ऐसी वीडियो से भरा पड़ा है। Thank you so much.